Hello guys, welcome back to Apna College. और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ एरे के कुछ एक्सरसाइज। तो बेसिकली यार ये एक एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा है जिसके अंदर एक एरे बनाया है और बहुत सारे उसके अंदर हमने ऑब्जेक्ट्स लिखे हैं, ठीक है। और इन ऑब्जेक्ट्स के अंदर कुछ ऑपरेशंस करने हैं जो कि एक एक करके हम साथ में करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के let's get started, ठीक है। तो इन ऑब्जेक्ट्स के अंदर यार बेसिकली मैंने कैरेक्टर का ऑब्जेक्ट बनाया है। तो हर कैरेक्टर टी एम के ओ सी अगर आपने देखा हो तो उनके मैंने बहुत सारे कैरेक्टर्स के नाम लिखे हैं, ठीक है। अब आपको सबसे पहला टास्क में करना क्या है, आपको get an array of all names लिखा है। तो हर एरे में नेम है हमारे पास और उस नेम को निकाल के आपको एक अलग एरे बनाना है। और इसके लिए आपको कौन सा मेथड यूज़ करना है वो आपको अभी तक समझ में नहीं आया है। तो मैंने पिछले वाले वीडियो में भी यार ऐसा सा एक एग्जांपल यूज़ किया था। और अगर आपको फिर भी याद नहीं आ रहा है, एम डी एन खोलिए, उसके अंदर आप मैप मेथड देखिए, उससे आपको कुछ कुछ समझ में आ जाएगा। तो आप मैप मेथड यार खुद से यूज़ करके एक बार ये चीज़ ट्राई कीजिए, I hope आपसे हो जाएगी, ठीक है। अब मैं ये मान रहा हूँ कि आपने पॉज करके ट्राई किया होगा। तो चलिए चलते हैं सोल्यूशन की तरफ और अब मैं आपको साथ में सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो हमको एरे का नाम लिखना है, मतलब जो वेरिएबल हम यूज़ कर रहे हैं जिसका नाम है कैरेक्टर्स, ठीक है। फिर डॉट लगाएंगे और आगे हम लिखेंगे मैप, ठीक है। पैरेंथेसिस खोलते हैं और इसके अंदर हमको एक फंक्शन पास करना होता है, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। और सबसे अच्छा फंक्शन जो सिंटैक्टिकली सबसे शॉर्ट होता है वो है एरो, इसलिए मैं एरो फंक्शन ही यूज़ करता हूँ हमेशा, है ना। तो मैंने यहाँ पे एरो फंक्शन लिखा और इस एरो फंक्शन के अंदर हमको जो वैल्यूज़ होगी वो एक एक करके मिलने वाली है। तो वैल्यू का नाम हम सी एच रख देते हैं, हर कैरेक्टर की वैल्यू का नाम, सॉरी हर ऑब्जेक्ट की वैल्यू का नाम है सी एच। अब इस सी एच से आप आ, हर कैरेक्टर को एक्सेस कर देते हैं, ठीक है। तो अब इसको एक्सेस करने के बाद हमको स्टोर भी करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक नया वेरिएबल बनाते हैं नेम्स नाम का, जिसके अंदर हमारा आउटपुट हमको दिख रहा होगा, ठीक है। और अगर आपको याद है मैप कैसे यूज़ करते हैं और मैप क्या करता है, तो बेसिकली यार ये जो भी हम रिटर्न करवाएंगे उसको एक नए एरे में स्टोर कर देगा। तो सिंपली आपको क्या रिटर्न करवाना है आप समझ गए होंगे, हमको नेम चाहिए तो हम नेम रिटर्न करवाएंगे और जैसे ही मैं ये नेम रिटर्न करवाऊंगा ये इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। अब ये कोड थोड़ा सा बड़ा है, आपको पता है इसको कैसे शॉर्ट करते हैं, है ना। तो फटाफट से इसको शॉर्ट कर लीजिए, मैं भी इसको यार शॉर्ट करके दिखा देता हूँ। तो इसको एक लाइन के अंदर करना है, तो सबसे पहले कर्ली ब्रेसेस हटा दिए और फिर यहाँ पे जो पैरेंथेसिस है इसको भी मैंने हटा दिए। काफ़ी सिंपल शॉर्ट तरीके से हमने एक नया वेरिएबल बना दिया नेम्स नाम का। अब मैं कॉन्सोल लॉग में इसको कॉन्सोल करवा के देख लेता हूँ क्या मेरा आउटपुट जो है वो सही आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो सेव करता हूँ और ओम नमः शिवाय, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा आउटपुट जो है वो एकदम मस्त तरीके से दिख रहा है। मतलब जो हमने नेम्स थे वो एक्सट्रैक्ट कर दिए एक नए एरे के अंदर।
इसी तरह से यार एक और चीज़ यहाँ पे है, get an array of objects with just name and height properties. तो यहाँ पे मैंने नेम लिया है, साथ में आपको हाइट भी लेनी है और एक ऑब्जेक्ट के रूप में हमको लेनी है। तो ये कैसे करेंगे, अ, ये आप ही करो, है ना। मैं इसको करके दिखाता हूँ, लेकिन एक बार अच्छे से ट्राई करो, क्योंकि इससे, अ, जो मैंने ऊपर एग्जांपल यूज़ किया है उससे आपको अब तक अच्छे से क्लियर हो चुका होगा कि इसको हम कैसे करने वाले हैं। तो आई होप आपने ट्राई किया होगा और आप सक्सेसफुल भी रहे होंगे। फिर भी नहीं हुए हो तो कोई बात नहीं यार, देख लो आगे जो सोल्यूशन मैं बता रहा हूँ और साथ साथ में कोड करो, तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो एक वेरिएबल बना देते हैं। वेरिएबल का नाम मैं लिख रहा हूँ properties of properties of characters, C H E लिखते हैं, छोटा रखते हैं, है ना। और उसके बाद में हम इसके अंदर फिर से वही कैरेक्टर्स मैप इतना सब कुछ लिखने वाले हैं, बट यहाँ पे मैं कर्ली ब्रेसेस रख रहा हूँ क्योंकि मेरे को ऑब्जेक्ट पास करवाना है और ऑब्जेक्ट रिटर्न करवाने के लिए हमको यार मल्टी लाइन का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट बनाया है, तो ऑब्जेक्ट का, तो ऑब्जेक्ट के अंदर एक की होगी और एक वैल्यू होगी। तो की सबसे पहले होने वाली है नेम, और उसके बाद में वैल्यू जो है वो हम रखते हैं C H dot value, value क्या सॉरी सी एच डॉट हमारा नेम, ठीक है। और फिर दूसरी जो प्रॉपर्टी है उसमें हम करेंगे height, C H dot height. ये ऑटोमेटिकली यार मैंने एक एक्सटेंशन डाल रखा है टैब नाइन नाम का, वो करके दे रहा है। अब आप खुद से कर लीजिएगा अगर आपके लिए लिखा हुआ नहीं आ रहा है, नहीं तो टैब नाइन इंस्टॉल कर दीजिए। वो काफ़ी ऐसी चीज़ें हमारे लिए ए आई की मदद से खुद से करके दे देता है, तो काफ़ी यूज़फुल चीज़ है, ठीक है। अब इसको मैं सेव करता हूँ और आउटपुट देखने के लिए इसको यहाँ से कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं और ये जो हमारा बनाया वेरिएबल है इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, सेव करता हूँ। अब आप देख सकते हो हमारे पास बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स आ गए हैं, हर एक के अंदर नेम और हाइट लिखी हुई आ रही है। तो बस यार यही था हमारा क्वेश्चन जिसको हमने सॉल्व करके देख लिया। तो आई होप ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट टास्क की तरफ। तो यहाँ पे लिखा है get the total height of all characters. इसको करने के यार बहुत तरीके हैं, लेकिन एक बहुत अच्छा मेथड है जिसको यूज़ करके हम ये कर सकते हैं। तो कौन सा मेथड है वो, वो आपको ढूंढना है। आप जाइए एम डी एन की वेबसाइट में, सारे arrays के मेथड्स को घुस के छान मारिए, कहाँ पे ये वाली चीज़ ईजीली हो रही है ये हमको पता लगाना है। तो आई होप आपने किया होगा, और फिर भी नहीं हुआ तो कोई बात नहीं यार, हम एक बार यहाँ पे करके आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे, अ, एम डी एन लिख दिया, एम डी एन के अंदर हमको arrays चाहिए तो मैंने एम डी एन एरे लिख दिया और javascript का एरे आ गया। अब इसके अंदर बहुत सारे मेथड्स हैं, अब हम एक एक को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मुझे तो पता है कौन सा हम यूज़ कर सकते हैं, बट आपको यार एक एक पढ़ने पड़ेंगे। और यहाँ पे रिड्यूस नाम का एक मेथड है जो क्या करता है, सारी वैल्यूज़ को जोड़ के हमको एक पर्टिकुलर वैल्यू दे देगा। अब इसको कैसे यूज़ करते हैं देखते हैं। तो इसके अंदर, अ, एक तो प्रीवियस वैल्यू जाएगी और एक करंट वैल्यू जाएगी, और बाद में ये क्या रिटर्न करता है, ये प्रीवियस वैल्यू को करंट वैल्यू के साथ जोड़ के हमको रिटर्न कर लेता है। तो, तो यहाँ पे ज़ीरो जाएगा सबसे पहले प्रीवियस वैल्यू में और करंट में वन, तो वो वन हो जाएगा। फिर टू और वन थ्री, फिर थ्री प्लस थ्री सिक्स और सिक्स प्लस फोर टेन, ठीक है। तो ऐसा कुछ हमारा आउटपुट हो जाएगा। तो यही सेम चीज़ आपको यहाँ पे यूज़ करनी है। तो हम यार हमारे सिंटैक्स से यूज़ करके दिखाते हैं, इसके अंदर जो वेरिएबल के नाम है वो अलग होने वाले हैं, है ना, ताकि हमको अच्छे से समझ आए कि हम कर क्या रहे हैं। तो हमको टोटल हाइट निकालनी है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ टोटल हाइट, ठीक है। और उसके बाद में हम यहाँ पे लिखेंगे कैरेक्टर्स डॉट रिड्यूस। तो यहाँ पे रिड्यूसर के अंदर हमको क्या मिलने वाला है एक बार देख लेते हैं। तो हमको यार बेसिकली सारे ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे करंट वैल्यू के अंदर, और प्रीवियस वैल्यू के अंदर भी हमको जो वैल्यू है जो हम पास करवा रहे हैं वो मिलने वाली है, ठीक है। तो प्रीवियस में हम लिख देते हैं प्रीवियस हाइट और कॉमा कैरेक्टर में हमको कैरेक्टर मिलने वाला है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, हमको रिटर्न करवाना है previous height plus character dot height. ये ऑटोमेटिकली यार टैब लाइन ने मेरे लिए लिख दिया है, है ना। तो जैसे ही मैं इसको सेव करूँगा तो होगा क्या, प्रीवियस हाइट सबसे पहले तो ज़ीरो होने वाली है, है ना। उसके बाद में जैसे ही हम इसको प्लस करेंगे तो जो वैल्यू रिटर्न होगी वो अगली बार यहाँ पे एज अ प्रीवियस हाइट आएगी। तो जैसे कि सबसे पहली वैल्यू है हमारी वन सेवेंटी टू, तो पहली बार जब ये चलेगा तब ज़ीरो होगा, बट प्लस होने के बाद में वो 172 हो जाएगा। फिर नेक्स्ट टाइम ये 172 आएगा, लेकिन ये प्लस हो जाएगा 145 के साथ, और ऐसे ही आगे आगे नेक्स्ट तक चलता जाएगा। लेकिन एक चीज़ अगर आप देखोगे तो ये स्ट्रिंग में है, और क्योंकि ये स्ट्रिंग में है तो ये प्लस नहीं हो सकता। और जैसे ही मैं इसको सेव करके अगर कंसोल करवाऊँगा तो आप देखना यार यहाँ पे जो टोटल हाइट है वो एक स्ट्रिंग में आ रही होगी। आप देख सकते हो यार ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद में यहाँ पे एक पूरी स्ट्रिंग लिखी हुई आ रही है। और ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट क्यों आ रहा है, क्योंकि यार हमको पहली जो प्रीवियस वैल्यू है वो खुद से देनी पड़ती है। आप यहाँ पे देख सकते हो इनिशियल वैल्यू जो है वो हमको खुद से देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं ज़ीरो लिख देता हूँ और अब हमारी इनिशियल वैल्यू जा चुकी है ज़ीरो, और उसके बाद में प्लस ये 172 प्लस 145 प्लस 150 और प्लस 168 हो जाएगा। लेकिन अभी भी नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि ये दोनों एक स्ट्रिंग है। तो इसको कैसे रिजॉल्व करेंगे, उसके लिए हमको इसको कन्वर्ट करना होगा नंबर के अंदर। और नंबर के अंदर कन्वर्ट करने के लिए मैंने कोहर्जन वाला वीडियो आपको बताया था, जिसके अंदर हमने बताया था टाइप कन्वर्जन कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इसको रैप कर लीजिए, नंबर ऑब्जेक्ट का यूज़ करके अगर आ, हम इसको कन्वर्ट करें तो इजीली ये नंबर में कन्वर्ट हो जाता है। फिर मैं इसको सेव करूँगा तो 635 जो है वो इसकी टोटल हाइट है, और आप इसको वेरीफाई कर सकते हो सबको प्लस करके आपकी जो हाइट आएगी वो 635 होने वाली है। तो आप समझ गए यार कैसे हम यूज़ करते हैं और हमको जब भी एरर्स आती है तो कैसे हम सिंटैक्स को पढ़ते हैं और समझते हैं कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। यही मकसद है यार, मैं आपके साथ बैठ के ये सारी एक्सरसाइजेस सॉल्व कर रहा हूँ, वरना यार बाकी चीज़ें तो हम नॉर्मली खुद से भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट चीज़ है get characters with mass greater than hundred. तो यहाँ पे यार कौन सा मेथड यूज़ होगा, ये आपका टास्क है, जाओ ढूंढो। और यार जितने भी मैं आपको बोल रहा हूँ ना ढूँढने के और सोल्यूशन खुद से ट्राई करने के, उसको खुद से ट्राई किया करो। और साथ में यार कमेंट सेक्शन का यूज़ करके उसमें बताओ मेरे को कि क्या आप समझ पा रहे हो या नहीं समझ पा रहे हो, आपका आंसर सही आ रहा है या नहीं आ रहा है, जो भी आपका गेस है वो एटलीस्ट नीचे लिख दिया करो, ठीक है। तो चलते हैं हम एमडीएन में और देखते हैं कि कौन सा यहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं मेथड। तो मास ग्रेटर देन हंड्रेड है तो नाम से हमको पता चल जाएगा। एक तो इसमें फाइंड आ सकता है, लेकिन हमको सारे कैरेक्टर्स चाहिए इसलिए फाइंड नहीं आएगा, क्योंकि फाइंड हमेशा एक रिजल्ट देता है। तो क्या फ़िल्टर इसमें आ सकता है? आ, हाँ जी ज़रूर, क्योंकि यार फ़िल्टर क्या करता है, सारी जो वैल्यूज़ है हमारी उन सबको स्टोर करवा के एक नया एरे बनाएगा, इसीलिए हमारा फ़िल्टर जो है वो यहाँ पे यूज़फुल होएगा, ठीक है। तो नया वेरिएबल बनाओ कॉन्स्ट मास ग्रेटर देन हंड्रेड है ना, तो ग्रेटर देन मास यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, और इक्वल टू हम करते हैं कैरेक्टर्स, और इक्वल टू हम करते हैं यहाँ पे कैरेक्टर्स, और उसके बाद में डॉट लगा के कौन सा हम यूज़ करेंगे मेथड, फ़िल्टर। तो एफ लिखा, फ़िल्टर आ जाएगा हमारे पास में, और उसके बाद में हम इसके अंदर भी एक एरो फंक्शन पास करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एरो फंक्शन बना लिया है, और अब हम क्या करते हैं ना, अब इसको हमको यहाँ पे एक वो मिलने वाली है सबसे पहली वैल्यू जो कि हमारी एरे के ऑब्जेक्ट्स होंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा कैरेक्टर, और उसके बाद में हम यहाँ पे उस कैरेक्टर में क्या रिटर्न करवाएंगे, वो सारी वैल्यूज़ हमको रिटर्न करवानी है, मतलब वो सारे ऑब्जेक्ट्स हमको रिटर्न करवाने हैं जो कि ग्रेटर हो हंड्रेड से, जिनका मास ग्रेटर हो हंड्रेड से, है ना। तो यहाँ पे मैंने लिखा मास डॉट, सॉरी, तो यहाँ पे मैंने लिखा कैरेक्टर डॉट मास और फिर ग्रेटर देन हंड्रेड। सेव करते हैं, और यहाँ पे हमारा आउटपुट कुछ नहीं आया क्योंकि कंसोल लॉग हमने नहीं करवाया। तो एक काम करते हैं, पहले इन कंसोल को हटा देते हैं और यहाँ पे नया कंसोल लॉग पेस्ट करवाया, और ये ग्रेटर देन मास जो है इसको यहाँ पे पेस्ट करके सेव करते हैं। तो खाली एक ऑब्जेक्ट आया है जिसका नाम है जेठालाल जी। जेठालाल जी आए हैं हमारे पास, और इनका मास यार बहुत ज़्यादा है जैसे कि आप देख सकते हो, है ना। तो 136 इनका मास है, और रियल लाइफ में भी आपने देखा ही होगा इनका मास बहुत ही ज़्यादा है। और ठीक है, तो ये हो गया एकदम इजीली, यहाँ पे हमने किया फ़िल्टर मेथड को यूज़, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ है यहाँ पे हमको करना है गेट ऑल मेल कैरेक्टर्स। ये भी आप यार फ़िल्टर मेथड की मदद से आसानी से कर सकते हो। सेम चीज़ आपको करनी है, बस यहाँ पे इक्वल इक्वल टू साइन लगाना है और मेल लिखना है, और यहाँ पे जेंडर, ठीक है। तो इसको कॉपी कर लेते हैं, और सिंटैक्स में थोड़ा सा चेंज होने वाला है क्योंकि वेरिएबल के नाम जो है वो हमको सही करने होंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ मेल कैरेक्टर्स या फिर सी एच लिखते हैं, और फिर कैरेक्टर्स फिल्टर तक तो सब सही है। यहाँ पे हमको लिखना है मेल, और फिर ट्रिपल इक्वल लगा सकते हो, डबल इक्वल लगा सकते हो, है ना। और यहाँ पे हम लिख देंगे मेल। तो जैसे कि आप देख सकते हो खाली बबीता जी ही है यहाँ पे फीमेल, बाकी सब तो मेल ही है, तो हमको कुछ चेंज करना नहीं पड़ेगा। और जैसे ही हम इसको कंसोल करवाएंगे यहाँ से, तो आप देख सकते हो आउटपुट जो है वो दो बार क्यों आ रहा है यार, यहाँ पे आउटपुट जो है वो खाली आ रहा है। अब आप देखिए यार क्या गलती मैंने करी है, तो आई होप आपको गलती दिख गई होगी। यहाँ पे जेंडर लिखना था, मैंने लिख दिया मेल, इसीलिए। तो जैसे मैंने जेंडर लिखा, आप देख सकते हो यार मस्त हमारा तीनों जो ऑब्जेक्ट्स है अच्छे से आ गए हैं और फ़िल्टर मेथड की हम मदद से हमने इन सबको आसानी से सॉल्व कर लिया, ठीक है। अब आप देख सकते हो यार यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा कोड लिख रहे हैं, सिंटैक्स हम अच्छे से यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो अच्छे से यूज़ करने के लिए रिटर्न स्टेटमेंट को थोड़ा सा सही कर लेंगे, कर्ली ब्रेसेस को हटा लेंगे, पैरेंथेसिस को भी हटा लेंगे और हमारा जो वन लाइन के अंदर कोड है वो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन लाइनों का कोड जो होता है उसको हम वन लाइन में कन्वर्ट कर सकते हैं javascript की मदद से, है ना। और javascript का ये जो ई एस सिक्स वाला वर्जन था ना, उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस हैं जिनके बारे में हम आगे आने वाले वीडियोस के अंदर पढ़ेंगे। तो बस यार जुड़े रहिए हमारे साथ। और अब इन सबको मैंने शॉर्ट कर लिया है, तो बढ़ते हैं हम। ओहो, बढ़ने से पहले यार यहाँ पे एरर आ गई है। एरर क्या आई है? ये सेव कर देते हैं, अब एरर हट गई। बहुत ही आसान, ठीक है। अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टास्क की तरफ। तो नेक्स्ट हमारा यहाँ पे सॉर्ट बाय जेंडर। सॉर्टिंग कैसे करते हैं यार, अब देखना पड़ेगा, वो तो हम मेरे को तो नहीं पता है ना। तो यहाँ पे कुछ कोई ना कोई मेथड होगा, उनको हमको ढूंढना पड़ेगा। और ये यार ये सारी चीज़ें ना आप खाली मैप का यूज़ कर, करके भी कर सकते हो, खाली फॉर ईच का यूज़ करके भी कर सकते हो, आप कुछ एक मेथड को यूज़ करके भी सारी चीज़ें कर सकते हो। लेकिन क्योंकि हमको इनबिल्ट मेथड्स दे रखे हैं और ये बहुत ही एफिशिएंट है, तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप यार यहाँ पे आइए और इन मेथड्स को जो हमको एक्स्ट्रा दिए हुए हैं उनको यूज़ कीजिए, रादर देन फॉर ईच को यूज़ करके आप पूरी algorithm खुद से लिखो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सॉर्ट मेथड हमको दे रखा है, बट इसको यूज़ कैसे करते हैं, तो इसको यूज़ करने के लिए यहाँ पे आपको देना है एक तो फर्स्ट एलिमेंट कंपैरिजन के लिए, और यहाँ पे आप दूसरा भी एलिमेंट दे सकते हो कंपैरिजन के लिए। तो बेसिकली एक एलिमेंट देना है कंपैरिजन के लिए, ठीक है। तो मेरे को भी नहीं पता यार, मैं पहली बार ही सॉर्ट मेथड का यूज़ करके आपको बता रहा हूँ। तो फटाफट से देखते हैं, आपने कैरेक्टर्स लिखा है, यहाँ पे आपको लिखना होगा सॉर्ट, और यहाँ पे जो वेरिएबल का नाम है उसको मैं चेंज करके कर देता हूँ सॉर्ट बाय जेंडर, ठीक है। अब ये कंसोल लॉग है, इसको भी कॉपी करके हम नीचे ला लेते हैं और इसको कंसोल लॉग करवा देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमको कोड चेंज करना पड़ेगा, तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और देखते हैं यार कैसे हम सॉर्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो सॉर्ट को यूज़ करने के लिए हम बेसिकली यार सिर्फ सॉर्ट को भी लिखेंगे ना तो वो सॉर्ट हो जाएगा, लेकिन ये सारे प्रिमिटिव है। रेफरेंस डेटा टाइप्स के लिए यार चीज़ें अलग टाइप से वर्क करती है। तो देखते हैं, थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पे भी रेफरेंस है, यहाँ पे भी रेफरेंस है, यहाँ पे आप देख सकते हो, सॉरी वहाँ पे प्रिमिटिव है, यहाँ पे रेफरेंस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एग्जाम्पल है सॉर्ट बाय वैल्यू का। तो वैल्यू का सॉर्ट कैसे किया इन्होंने, एक वैल्यू को दूसरी वैल्यू से माइनस करके इन्होंने सॉर्टिंग करी है। लेकिन अगर हम नीचे आएँ तो सॉर्ट बाय नेम यहाँ पे आपको दिख रहा होगा और इसके अंदर if a is greater than या फिर स्मॉलर देन है तो हम रिटर्न वन या फिर मतलब हमको ट्रू या फॉल्स रिटर्न करवाना है अगर एक चीज़ दूसरे से ग्रेटर है तो, ठीक है। तो हम यार बेसिकली इसी को कॉपी भी कर सकते हैं, तो मैंने इसी को कॉपी कर लिया और अब हम इसको यहाँ पर एक नया फंक्शन बनाएंगे और इसमें दो नेम आएंगे ना, तो बेसिकली नेम की जगह हमारा आ रहा होगा ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे कैरेक्टर वन कॉमा कैरेक्टर टू, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस होंगे, कर्ली ब्रेसेस के अंदर हमारा ये जो कोड है हम इसको लिख देते हैं। यहाँ पे हम रिटर्न करवाएंगे ज़ीरो, है ना। और उसके बाद में हम यहाँ पे नेम की जगह इसको कॉपी करवा देते हैं, डॉट नेम लिख देते हैं, इसको यहाँ से हटाना है और सेम चीज़ यहाँ पे भी हम करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे हो ये रहा है कि कंपैरिजन होगा और उसके बाद में ये रिटर्न करेगा माइनस वन या फिर वन, डिपेंडिंग अपॉन हम क्या यहाँ पे कंपेयर करवा रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम ग्रेटर है तो वन रिटर्न करेंगे और स्मॉलर है तो माइनस वन रिटर्न करेंगे, ठीक है। ये एक तरह से ट्रू और फॉल्स की तरह काम करने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे हमको टू लिखना था और डॉट में नेम। तो बस जैसे मैंने इसको सेव किया, अब आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे पहले जो है वो बबीता जी आ गई है और जहाँ बबीता जी है वहाँ जेठालाल तो होंगे ही, तो उनके जस्ट पीछे जेठालाल जी और फिर अय्यर जी और फिर तारक भैया, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे यार कैसे हमने इसको सॉर्ट किया। अब सिमिलरली अगर आपको इसको उल्टा करना है तो बस यार इनको आप चेंज कर दीजिए और जैसे ही मैंने इसको चेंज किया अब आप देख सकते हो ऊपर जो है वो हमारे तारक जी और लास्ट में हमारे बबीता जी, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे यार कैसे हम सॉर्ट कर सकते हैं नेम से। और सिमिलरली और भी अलग-अलग एग्जाम्पल है, आप यूज़ करके देख सकते हो। और अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टास्क की तरफ, सॉर्ट बाय नेम का। एक्चुअली यहाँ पे जेंडर करना था, मैं भूल गया, मैं सॉर्ट बाय नेम कर बैठा। तो कुछ नहीं यार, इसको मैं रीनेम कर देता हूँ और रीनेम करके इसको हम नीचे लिख देते हैं, ठीक है। तो अब आपका काम है आप सॉर्ट बाय जेंडर कीजिए और मैं पॉज लेता हूँ छोटा सा, चाय पी के आता हूँ, तब तक आप इसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो I hope यार आपने सॉल्व किया होगा और आपको आंसर भी अच्छे से मिल गया होगा, क्योंकि सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता रखी थी कैसे करनी है। तो मैं एक बार फिर से आपके साथ साथ करके बता देता हूँ। तो सेम चीज़ आपको यहाँ पे पेस्ट करनी है, नेम की जगह आप क्या करो, रीनेम कर दो नेम को जेंडर से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कंट्रोल आर का यूज़ कर रहा हूँ, कंट्रोल एफ और कंट्रोल आर से हम सर्च और फाइंड और रीनेम रिप्लेस कर सकते हैं। तो आप डॉट और डॉट नेम के बाद में आपको यहाँ पे डॉट जेंडर करना है। जेंडर से फिर हम क्या करेंगे, सिर्फ इतने को ही हम रिप्लेस कर रहे हैं। तो स्टार्टिंग के जितने भी हमारे डॉट नेम है उसको मैं डॉट जेंडर से रिप्लेस कर लेता हूँ और बस ये हो गया हमारा। अब इसको हमको कंसोल करवाना है तो यहाँ से आप इसको कॉपी कर लीजिए, यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर लीजिए और जो सॉर्ट बाय नेम है उसका नाम चेंज करके सॉर्ट बाय जेंडर कर लीजिए, ठीक है। और जैसे ही हमने यहाँ पे नेम को जेंडर में चेंज कर दिया, अब हम आउटपुट देखते हैं। तो पहले था हमारा तारक भाई, जेठा भाई और फिर बबीता जी, बट अब अगर हम देखें तो मेल सारे जो है वो ऊपर आ गए और फीमेल जो है वो नीचे आ गई है, है ना। तो आप देख सकते हो एक ही फीमेल नाम का एक ऑब्जेक्ट था बबीता जी, जो कि अब नीचे है, ठीक है। तो बस यार कुछ इस तरीके से हमने सॉर्ट बाय जेंडर भी देख लिया, सॉर्ट बाय नेम भी देख लिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट टास्क की तरफ। तो नेक्स्ट है does every character have mass more than forty. तो ये हमको चेक करवाना है और ये चेक करने के लिए कौन सा ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे तो देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, तो यहाँ पे एवरी ऑब्जेक्ट नाम का एक ऑब्जेक्ट होगा। तो उसके अंदर क्या है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि वो टेस्ट करता है हर एलिमेंट को कि वो एक टेस्ट केस पास कर रहा है या नहीं कर रहा है, और फिर वो बूलियन वैल्यू जो है वो रिटर्न करेगा। मतलब यही मेथड है जो हमको यहाँ पे यूज़ में लेना है। तो एवरी मेथड को हमको यूज़ में लेना है, तो कैसे लेंगे, फटाफट से कैरेक्टर्स लिखते हैं और उसके बाद में डॉट लगा के हम लिखेंगे एवरी और फिर वही हमारा पैरेंथेसिस लगाएंगे और एरो फंक्शन बना के उसमें पास करेंगे। तो इतना सा सिंटैक्स हमको याद कर लेना है और इसको एक वेरिएबल में डाल देते हैं, या फिर हम एक बुलियन बनाएंगे ना, तो बुलियन को तो हम खाली डायरेक्ट ही कंसोल करवा देंगे, ठीक है। तो इसको मैं सीधा कंसोल लॉग में ही लिख देता हूँ। तो कंसोल लॉग के अंदर ही हमने कैरेक्टर्स डॉट एवरी वाला जो मेथड है उसको कॉल कर दिया और उसके अंदर मैंने पास किया है एक एरो फंक्शन जिसमें हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो आएगा। तो ऑब्जेक्ट का नाम फिर से कैरेक्टर, और कैरेक्टर की हर वैल्यू को हमको क्या चेक करना है कि मास उसका ज़्यादा है या नहीं, आ, किससे, 40 से। तो character dot mass is greater than forty, ठीक है। बस अब जैसे ही मैं इसको सेव करता हूँ आप देख सकते हो ट्रू आ रहा है, क्योंकि यार एक्चुअली में ये ट्रू है, सबका मास जो है वो 40 से ज़्यादा है। लेकिन अगर मैं 100 करूँ तो फॉल्स आना चाहिए, है ना, तो फॉल्स आ रहा है। और छोटा कर दो तो फटाफट से इसको यहाँ से छोटा भी कर सकते हैं। और यार ये छोटा ही लिखना चाहिए वैसे तो, हम डायरेक्टली इसे छोटे सिंटैक्स में ही लिखेंगे तो बेटर रहेगा। और धीरे धीरे आपकी आदत पड़ जाएगी यार, आप आ, हर जगह एरो फंक्शन को ही यूज़ करोगे क्योंकि ये बहुत ही छोटे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट है एवरी कैरेक्टर है ब्लू आइज़, तो आपको क्या करना है इसमें आइज़ चेक करवानी है। आइज़ कैसे चेक करेंगे, आइज़ के लिए हमारा आई कलर नाम का ये जो प्रॉपर्टी है उसको हम एक्सेस करते हैं और लगाएंगे हम यहाँ पे इक्वल इक्वल साइन, और फिर क्या चेक करवाएंगे कि यहाँ पे कलर जो है वो ब्लू है या नहीं, और अगर होगा तो वो चेक कर लेगा हर एक में और ट्रू पास कर देगा, वरना आंसर जो है वो फॉल्स आएगा, ठीक है। तो इस कंसोल लॉग को मैंने कर दिया कमेंट, अब आप देख सकते हो फॉल्स आ रहा है। एक और कहीं कंसोल हो रहा है तो उसको भी हम कमेंट कर देते हैं। तो आप देख सकते हो यार हमने ये दोनों जो टास्क है वो सॉल्व कर दिए। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टास्क की तरफ। तो यहाँ पे नेक्स्ट टास्क है is there at least one male character, तो ये हमको चेक करवाना है। और ये भी सेम चीज़ हम एवरी फंक्शन की मदद से कर सकते हैं, लेकिन यार इसके लिए एक और अलग से फंक्शन बना है, तो चलिए उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम नीचे आते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो सम नाम का एक मेथड है। तो ये क्या करता है, the sum method test whether at least one element in the array passes the test. तो जैसे ही एक भी टेस्ट पास हो गया तो वो रिटर्न ट्रू कर देगा। तो यहाँ पे क्योंकि एटलीस्ट वन हर जगह लिखा है इसलिए हम इसका यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो जब भी आपके पास ऐसा कोई केस आए जिसमें आपको सिर्फ एक कोई भी टेस्ट केस पास करवाना कोई भी एक वैल्यू के लिए, तो आप इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फिर से सेम चीज़ें आपको करनी है, डॉट लगा के यहाँ पे लेकिन लिखना है सम, ठीक है। और नाम से भी हमको समझ में आ जाता है कि सम लिखा है तो हमको सम मतलब कुछ को ही चेक करना है, मतलब किसी एक को ही चेक करना है। और यहाँ पे क्या चेक करना है, मेल या फीमेल, तो मैंने वही किया है। तो जैसे मैं इसे सेव करूँगा तो आउटपुट में यार यहाँ पे एस नहीं लिखा है इसलिए एरर आ रही है। तो आप देख सकते हो ट्रू है क्योंकि जो आंसर है वो भी ट्रू है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट टास्क की तरफ। तो यहाँ पे लिखा है character should be taller than 200। तो टॉलर देन 200 कैसे होगा? टॉलर देन 200 के लिए हमको चेक करना पड़ेगा उनकी हाइट को। तो यहाँ पे हाइट लिखा ग्रेटर देन 200। सेव करूँ तो आप देख सकते हो फॉल्स आ रहा है क्योंकि कोई भी कैरेक्टर जो है वो 200 से ज़्यादा की हाइट नहीं रखता है। समझ गए? तो I hope यार ये सारे जो टास्क है आपको अच्छे से समझ में आए होंगे और मेरे साथ में अगर आपने ट्राई किए होंगे तो आप बहुत कुछ सीख चुके हो। और बस इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए see ya, have a great day and I will surely catch you up in the next one.